करने वाले बेसिकली कलेक्शन स्टार्ट करने वाले। जावा में अपना लास्ट कंसेप्ट बचता है, कौन सा? जावा बेसिक प्रोग्रामिंग में। ठीक है, जो अपना प्लान डिसाइड हुआ था ऑटोमेशन का, उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो अपना बचता है जावा बेसिक आज हो जाएगा कंप्लीट। टॉपिक का नाम है कलेक्शंस। आपको डेफिनेट इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाएँगे कलेक्शन के ऊपर, कलेक्शन इन जावा। तो कलेक्शन के बारे में जैसे मैंने बताया आपको, हमेशा एक चीज़ हमेशा याद रखो, अगर इंटर में कोई भी क्वेश्चन पूछा, आपके पास हर एक क्वेश्चन के चार पॉइंट प्रिपेयर होना चाहिए, क्योंकि किसी भी क्वेश्चन के अगर आप आंसर में सिर्फ दो, एक या दो पॉइंट बताओगे ना, वो सेटिस्फाई नहीं होगा, हो पाएगा। लेकिन अगर आप ट्राई करोगे हर एक क्वेश्चन के चार पॉइंट में बताने का, उसको समझ में आएगा हाँ आपको बहुत अच्छी तरह से कंसेप्ट भी आती है और आपने इम्प्लीमेंट भी किया हुआ है। तो हमेशा याद रखो आपको ये वाला चीज़ करना है। ठीक है, पहले तो हम लोग देखते हैं कलेक्शन के बारे में। Collection is a framework that provides architecture to store and manipulate group of object. Okay, ये ऑब्जेक्ट की जगह ना हम लोग क्या करते हैं पता है क्या, डेटा लिखते हैं। ये क्या करते हैं पता है क्या, ठीक है, इसके दो पार्ट करते हैं। पहला is a framework and इतना ही लिखते हैं। फ्रेमवर्क की जगह हम लोग इसको लिखते हैं इंटरफेस बोलते हैं, क्योंकि हमें दो पॉइंट बताना है, राइट, तो हमें दो पॉइंट में काम बनना है। इंटरफेस है तो इंटर में पूछते हैं कि आपके प्रोजेक्ट में इंटरफेस कौन से कौन से यूज़ किए। तो अभी तो मैं आपको बता रहा हूँ ये कलेक्शन का एक इंटरफेस है, एक वेब ड्राइवर का एक इंटरफेस है, एक्सटेंड रिपोर्ट एक इंटरफेस है। ठीक है, अपने हम लोग इतने सारे इंटरफेस यूज़ करते हैं, तो आपको डेफिनेटली पूछेंगे आपके प्रोग्राम जैसा आपके ऑटोमेशन में कौन से कौन से इंटरफेस यूज़ किए। ठीक है, जब मैं इंटरफेस का सेपरेट टॉपिक पढ़ाऊंगा तब तो ये, ये क्वेश्चन बताऊंगा, लेकिन अभी बता, अभी, अभी भी बता रहा हूँ। ये दूसरा पॉइंट है, ठीक है, कलेक्शन के बारे में। अब इसके बाद क्या होता है, ये आपको इसमें इतनी दे दे, कहाँ पे गया, मैं आपको ये भेजता, आपको ये वाला फ़ंक्शन प्रिंसिपल अपने ग्रुप में भेज देता हूँ। ठीक है, अपने ग्रुप में ये भेज देता। आपको ये वाला प्रोग्राम थोड़ा सा ये लिखना है, इसका, इसका ना थोड़े से कलेक्शन के बारे में देखना। कलेक्शन, लिस्ट, सेट, क्यू, ये आपको पूरा याद रखना नहीं पड़ता, आपको सिर्फ याद रखना है कलेक्शन के तीन पार्ट्स होते हैं, एक होता है लिस्ट होता है, एक क्यू होता है, एक सेट होता है। और इंटर में जो पूछे जाते हैं कलेक्शन के बारे में तो आपको उसमें दो चीज़ें बताना, लिस्ट बताना है और सेट बताना है, ठीक है। अभी लिस्ट क्या होता है, सेट क्या होता है, हम लोग उसी के बारे में देखने वाले और इसके कुछ प्रोग्राम्स करने वाले हैं। तो पहले से देखते हैं लिस्ट क्या होता है। लिस्ट कंटेंट्स, सबसे मेन मेन डिफरेंस क्या होता है, it allows duplicate values exactly, okay. इसमें क्या होता है, इंसर्शन डिलीशन इजी होता है, इंसर्शन डिलीशन इजी लिस्ट में होता है। अगर हम सेट के बात सेट के बारे में बात करें तो सेट में क्या होता है, सेट में it contains only unique values, important है। और आपका डेटा अरेंज होता है असेंडिंग और डिसेंडिंग, इसका अभी जरूरत नहीं बाद में लेंगे। अभी इंटरव्यू के फेवरेट क्वेश्चन अगर आप कभी देखोगे तो आपको भी पता चलेगा difference between list and set. हम लोग पढ़ने वाले ये सब, मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखाने वाला, लिस्ट और सेट सब इसके प्रोग्राम भी लेने वाले हैं। हम्म, एक मिनट, एक कुछ list and set, okay okay. और मेरे ख्याल से अगर आप इंटरव्यू देते हो तो दस इंटरव्यू देते हो तो दस में से आठ इंटरव्यू में आपको ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछेंगे, अरे बाबा डिफरेंस बिटवीन लिस्ट और सेट क्या होता है, इसीलिए मैं इसको ले रहा हूँ, ये लिखना है अपने को। और अगर आप तीन या चार साल का एक्सपीरियंस दिखाओगे तो आपको इतना ही पूछेंगे, उसके बाद जो हैश मैप होता है, लिंक सेट होता है, ये कोई नहीं पूछता इतना। क्या उसको कॉपी करने वाला, ओके ओके। तो लिस्ट के बारे में देखा जाए तो लिस्ट में उन्होंने बताया list is a order sequence, यहाँ पे ऑर्डर सीक्वेंस फॉलो नहीं होती, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं। जस्ट गिव मी सेकंड, मैं इसको ना एक, एक लाइन पे लिख के आता हूँ तो हम लोग इसके ऊपर डिस्कशन कर सकते हैं।
देखो ये मेरा सेट हुआ। नहीं क्यू एग्जैक्टली क्यू जितना नहीं होता इम्पोर्टेंट जितना लिस्ट और सेट होता है। इसके पीछे का लॉजिक भी मैं बताता क्योंकि हम लोग लिस्ट दो जगह पे, बहुत जगह पे यूज़ करते हैं और सेट भी बहुत जगह पे यूज़ करते हैं, इसीलिए होता है। ठीक है, अभी हम लोगों को देखना ये लिस्ट करता कैसे है काम। अगर हम लोग अब अगर आप देखोगे लिस्ट का कैसे पैटर्न है, लिस्ट के अंदर आता है, देखो लिस्ट के अंदर हैश सेट आता है, लिंक लिस्ट आता है और सॉर्टेड सेट आता है। ये दो पार्ट होते हैं लिस्ट सेट के अंदर। ठीक है, चलो हम लोग इसको डिफाइन करते हैं। अभी आपको डिफाइन करने के लिए कैसे करना है, लिस्ट लिखना पड़ता है यहाँ पे, और यहाँ पे आपका कोई भी प्रीमिटिव डेटा टाइप लिखना पड़ता है। याद रखो, स्ट्रिंग लिखा मैंने, यहाँ पे एक्स लिखा is equal to new array list और स्ट्रिंग, राइट। अगर आप यहाँ पे एरर आ रहा है, राइट, इसको ओवर अप करोगे तो आपको पता चलेगा आपको कुछ तो ऐड करना पड़ेगा जावा के यूटिल्स। देखो जावा के यूटिल्स ऐड किए, यहाँ पे टी बाकी का, यहाँ पे भी लिस्ट यूटिल का भी ऐड करना पड़ेगा, हो गया। तो अभी इसमें देखो कोई कुछ कुछ चीज़ें क्या करते हैं, एक्स डॉट ऐड, मैंने ए बी सी लिखा, X dot add B C D लिखा, X dot add C D E लिखा। देखो अगर वो ऑब्जर्व करोगे इसमें तीन चीज़ें मैंने ऐड की है। इसको मैं रन भी करता हूँ, एक्स डॉट रिमूव किया, मैं एक स्पेसिफिक इंडेक्स का एलिमेंट रिमूव भी कर सकता हूँ। ओके, एक्स डॉट गेट भी करता हूँ, मैं यहाँ पे जीरो लिखता हूँ। हम लोग लिस्ट करने के पीछे का लॉजिक ये है, अभी इंटर में और एक क्वेश्चन पूछते हैं, लिस्ट एंड आर में डिफरेंस क्या है?
Between list and array ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हम लोग ये भी देखने वाले हैं। देखो एरे के बारे में आप आप मुझे बताओ क्या क्या होता है। एरे में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? आपकी लेंथ फिक्स लेंथ फिक्स होती है। ओके लिस्ट में क्या होता है? आपकी लेंथ ही बढ़ती है। कैसे बढ़ती है? As per requirement length increases as per requirement बराबर है? ओके इसमें क्या होता है? इसमें इंसर्शन एग्जैक्टली इसमें सिर्फ़ एक ही डेटा होमोजीनियस डेटा होता है। Data can be stored only इसमें multi both homogeneous and heterogeneous data can be stored. Okay और एक चीज़ होती है, अगर आप इसमें ऑब्जर्व करोगे इंसर्शन डिलीशन करना का बहुत डिफ़िकल्ट होता है। Insertion deletion is quite difficult अरे, इसमें इजी होता है। ठीक है, अब मुझे ये इसकी ज़रूरत पड़ेगी, कहाँ गया बताता मैं दो मिनटों में बस। ओके अभी हम लोग क्या कर रहे हैं सेम पैटर्न रख रहे हैं। मैं एक एरे लगा रहा हूँ। देखो, मुझे जो चीज़ें मैं आज आपको आपको बताना है ना, उसके लिए हम लोग देख रहे हैं। अगर मान लो मुझे सेम लॉजिक का एरे डिक्लेयर करना है इंट लिखना पड़ेगा इंट जैसे मैंने बताया था, और यहाँ पे मैं वाई लिखा टेम्पररी पर इंट नहीं लिखना पड़ेगा स्ट्रिंग लिखना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग स्ट्रिंग में ले रहे हैं। String y equal to new string sorry यार, क्या चल रहा है मेरा आज?
आ, कोई तो म्यूट करेगा प्लीज़ यार। ठीक है, ये वाला देखो। अभी यहाँ पे मुझे क्या बताना और यहाँ ये क्या बताना है, मैं आपको दिखाता यहाँ पे आपकी रिक्वायरमेंट ना वन बाय वन चेंज हो जाती है। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ इसका। आ, कोई तो म्यूट करो प्लीज़। ओके, यहाँ पे मेरे एक्स है, यहाँ पे आप देखो एक्स डॉट साइज करता मैं, X dot size, actually size a function है ना, तो यहाँ पे मैं इसको इस वे से लिखता हूँ और यहाँ पे एक्स लिखता हूँ बस। ठीक है, अभी इसमें कुछ एलिमेंट दिख रहे हैं आपको? नहीं दिख रहे, बराबर है। अभी यहाँ पे देखो, now tell me इसकी साइज कितनी हो रही है? एक साइज हुआ, उसमें एलिमेंट क्या आया? ए बी सी एलिमेंट आया। किससे डाउट है इस केस में? ओके, अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसको और एक एलिमेंट ऐड कर रहा हूँ। जैसे मैं ऐड करता ऑटोमेटिकली इसकी साइज बढ़ जाती है। कितनी हुई रे? दो हुई। अब इसमें कितनी हुई? अभी इसमें और एक एलिमेंट ऐड करता हूँ, कितनी हो गई? थ्री हो गई। मतलब मैं कैसे कर रहा हूँ, जैसे एलिमेंट ऐड कर दो तो ऑटोमेटिकली आपका डेटा क्या हो जाएगा, ऐड भी हो जाएगा और लेंथ भी बढ़ जाएगी। इससे क्या होगा, आपका मेमोरी का जो वेस्टेज होता है वो बच जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास एरे है, मुझे पता ही नहीं मुझे कितना डेटा ऐड करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ज़्यादा की साइज बतानी पड़ेगी, तब मैं जाके डेटा ऐड कर सकता हूँ। जैसे कि मेरे घर में अगर गेस्ट आ रहे हैं, मुझे अगर गेस्ट का काउंट ही नहीं पता तो आपको एक सर्टन अमाउंट लेके पढ़ना पड़ता है ना, बफर में लेके, अरे दस बीस एज्यूम करके, तो वैसे ही होना चाहिए, क्योंकि कम नहीं पड़ना चाहिए, ज़्यादा हो तो चलेगा लेकिन कम नहीं होना चाहिए। सेम लॉजिक है ये वाला। तो जिस वे से मैंने बताया आपको, मुझे ये क्या करना है, इसको मेरी साइज यहाँ पे सिर्फ तीन ही यूज़ हुआ तो उसने तीन का ही डेटा लिया। लेकिन यहाँ पे अगर मान लो मुझे तीन का डेटा साइज पाँच है तो मेरे दो मेमोरी लोकेशन वेस्टेज हो गए कि नहीं? ठीक है, आपका कोई किसी ने मुझे क्वेश्चन पूछा था राइट, एरे में भी कर सकते तो इसका क्या, तो ये एक इसका एक आंसर है। आपका मेमोरी मैनेजमेंट इजी होता है। ठीक है, मेमोरी मैनेजमेंट बोल रहा हूँ मैं, मतलब मेमोरी वेस्टेज नहीं होता। लेकिन इसमें अगर देखा जाए ना, इसमें थोड़ा ज़्यादा मेमोरी लगता है, इसमें ज़्यादा मेमोरी लगता है। अगर आप इसका ग्राफ देखोगे ना, ये इसमें जाता है, आ, कहाँ गए लिस्ट में, एरे लिस्ट, लिंक लिस्ट, ये ये सारी चीज़ें ना, और खुद ब खुद उसको मैपिंग करना पड़ता है हर पीछे बैकएंड में एड्रेस की तरह। मैं आपको बताता हूँ उसका कैसे होता है। ये चीज़ हुआ। दूसरी चीज़ देखो, इसका अगर मुझे डेटा लेना है, बस मुझे लिखना पड़ता है एक्स डॉट गेट लिखो, तो आपको डायरेक्टली डेटा मिल जाता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता, आपको स्पेसिफिक एलिमेंट ट्रैवल करना पड़ता है तब जाकर आपको डेटा मिलता है।
ओके, ये समझ में आया सबको एरे के बारे में भी थोड़ा चेंज, एरे के लेंथ का फिक्स का समझ में आया, इसकी लेंथ इंक्रीज होती है ये तो समझ में आया एज पर रिक्वायरमेंट। किसी डाउट है अभी इस केस में? ओके ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं होमोजेनियस डेटा का क्या कंसेप्ट है। अभी इंटरव्यू में डेफिनेटली आपको पूछेंगे how will you store, how list can store heterogeneous data, how list can store heterogeneous, heterogeneous data. Heterogeneous मतलब पता है ना आपको, कॉम्बिनेशन ऑफ डेटा टाइप, म्हणजे स्ट्रिंग इंट सब स्टोर कर सकता है। अभी मैं इसको ट्राई करता हूँ स्टोर करने का, जैसे मैंने बताया, तो यहाँ let's see इसमें स्ट्रिंग होता है क्या ऐसा पॉसिबल। एक्स डॉट ऐड, यहाँ पे मैं वन लेता हूँ। अरे यार इसने नहीं किया, अभी क्या करें फिर, बराबर ना, एरर दे रहा है यहाँ पे, तो मतलब इसका मतलब ये तो गलत है, बराबर है। लेकिन उन्होंने यहाँ पे क्यों लिखा फिर ऐसा कि यहाँ पे हेट्रोजेनियस क्यों लिखा है उन्होंने, होमोजेनियस ही ले रहा है ना देखा जाए तो, क्योंकि अगर यहाँ पे मैं स्ट्रिंग डालता हूँ, यहाँ पे मैं स्ट्रिंग डालूँगा, देखो यहाँ पे एरर निकल जाएगा, तो इसका एरर निकल गया, ऐसा क्यों फिर, तो ये गलत है ना, बराबर है क्या। तो आपको क्या करना पड़ता है पता है क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको डेफिनेटली कभी कभी पूछ सकते हैं। यहाँ पे इसकी जगह ना ऑब्जेक्ट लिखना है आपको बस, समझ में आया। तो इंटरव्यू में क्या पूछेंगे आपको, how will you store the heterogeneous data, तो आप उनको क्या बताओगे, I will create a list whose data type is object, then it can store heterogeneous data. तो इसका मैं आपको प्रूफ भी दिखाया मैंने अभी, राइट है, समझा है सबको। अगर आप इसका जो डेटा टाइप होता है, अगर आप ऑब्जेक्ट बनाते हो तो आप you can store multiple data with different data types. किसी डाउट है क्या अभी बताओ मुझे।
ओके इसके बाद आता है डिफरेंस बिटवीन और एक आता है यहाँ पे सिंटैक्स लिखना है आपको। सिंटैक्स अगर आपको एरे बताना है तो एरे में ऐसे सिंटैक्स होते हैं। ओके यहाँ पे इसकी जगह मैं डेटा टाइप लिखता हूँ। सॉरी यहाँ पे डेटा टाइप लिखना है। किसी को डाउट है अभी इस केस में? और एरे के लिए कैसे होता है? जैसे मैंने आपको बताया, आपको पहले इसकी साइज़ बतानी पड़ती है, ये इसका प्रॉब्लम है। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। अभी हम लोग क्या करते हैं, इसमें कोई एलिमेंट मुझे अभी सर्च करना है या फिर रिमूव करना है। देखो, अगर मैं इसमें से कोई भी एलिमेंट को अगर इजीली रिमूव कर सकता हूँ, जैसे x डॉट रिमूव और मैं इंडेक्स देता हूँ वन, फ़र्स्ट इंडेक्स का डेटा इन रिमूव कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं आपके लिए ना एक साइज नाम का भी एक ऐड कर देता इसको मैं, ओके ओके ठीक है, चलेगा ऐसा भी। मैं अभी, अभी मैं आपको रन करके दिखाता। देखो यहाँ पे आपको साइज़ का देखो बस, यहाँ पे अभी साइज़ ज़ीरो है क्योंकि कोई भी एलिमेंट ऐड नहीं हुआ। इसकी साइज़ वन हुई, ओके, इसकी साइज़ टू हुई, इसकी साइज़ कितनी हुई अभी थ्री हुई। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, वन रिमूव कर रहा हूँ। क्या रिमूव कर रहा हूँ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये वन मतलब ये वन नंबर नहीं रिमूव हो रहा है, ये वन क्या बता रहा है, कौन से इंडेक्स का हो रहा है। जैसे कि ये ऑर्डर ऑर्डर लिस्ट है, ऑर्डर लिस्ट मतलब कैसे है, जिस जिस वजह से आप डेटा स्टोर करोगे उस लिस्ट में डालोगे वो उसी सीक्वेंस में फॉलो करता है। लेकिन सेट ऐसा नहीं करता, सेट क्या करता है उसके हिसाब से डेटा खुद ब खुद मैनिपुलेट कर लेता है। तो ऐसा नहीं कि अभी आपने इसको फर्स्ट इंडेक्स पे डाला है तो वो आपको फर्स्ट इंडेक्स में मिलेगा। सेट में ऐसा नहीं होता, खुद ब खुद वो इंटरनल अरेंज कर लेता है। लेकिन लिस्ट में ऐसा ही होता है, आप जिस ऑर्डर में डेटा ऐड करोगे वो उसी ऑर्डर में आपका डेटा स्टोर हो जाएगा। ऑलवेज रिमेंबर, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। अभी मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ, रिमूव करने के बाद now tell me size कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। यही इसका रीज़न है, हम लोग एरे लिस्ट बहुत जगह पे यूज़ होता है। देखो अभी साइज टू हुआ कि नहीं, इनिशियल देखो अगर मान लो वही चीज़ मुझे एरे होता, अगर एरे में मान लो मैंने ये नंबर्स ऐड किए होते हैं, जैसे कि मैं बता रहा हूँ वाई इक्वल टू, इसको मैं इस से भी लिख सकता हूँ, मुझे एक सबसे इम्पोर्टेंट मुझे एक ही टाइप का डेटा ऐड करना पड़ता।
ओके सबसे इंपॉर्टेंट मुझे एक ही टाइप का डेटा ऐड करना। अगर मुझे ये डेटा रिमूव कर सकता था क्या मैं? कोई वे है कि मुझे इसको रिमूव निकालने का और साइज़ टू बनाने का? नहीं है, इसीलिए एरे की जगह एरे लिस्ट ज़्यादा फॉर्म में आती है। ठीक है, किससे डाउट है अभी इस केस में? ठीक है, तो अभी हम लोगों को क्या करना है, इसके कुछ फंक्शन देखना है। अभी तो मैंने बस आपको ये दो तीन चीज़ें बताई कि जो इंटर में बहुत बार पूछी जाती है, और मैंने जैसे बताया अगर दस में से आठ इंटरव्यू तो ऐसे होंगे आपको जिसमें इसका डिफरेंस पूछेंगे, तो आपका कॉल है, आपको इसमें से कौन से भी तीन या चार पॉइंट याद रख लो, आपका काम बन जाएगा। और उसमें ये दोनों आना ही चाहिए, ये दोनों आपके आना ही चाहिए, याद रखो ये दोनों कंपलसरी है। ठीक है, उसके बाद वो दे विल आस्क यू, आपको पूछेंगे question in your project where you use list and set, बराबर ना। अगर आपने, आपको पता है इसके बारे में तो आपने कहीं पे तो यूज़ किया होगा आपके प्रोजेक्ट में, तो कहाँ पे यूज़ किया, ही विल आस्क यू, तो आपको बताना आपका आंसर होगा। एक कंसेप्ट है ड्राइवर डॉट फाइंड एलिमेंट करके, शायद कुछ लोगों को पता होगा उसके बारे में। फाइंड मेंस में का जो रिटर्न टाइप है, टाइप है ये है लिस्ट ऑफ वेब एलिमेंट है। ओके, यहाँ पे आपने इसमें यूज किया है। ओके, वेन और कहाँ पे यूज किया है, whenever we want to collect data from table column we store in list, बराबर ना। अगर मेरे पास कोई कॉलम का डेटा है, पूरा एक टेबल है, उसमें उस टेबल में एक स्पेसिफिक कॉलम है, मुझे सारा उसका डेटा चाहिए, which content duplicate, which can allow, which can allow duplicate as well, उसमें मैं यूज करूँगा। ये मैंने आपको किसका आंसर बताया, लिस्ट का आंसर बताया।
बराबर है। लिस्ट कहाँ पे यूज़ किया? एक ड्राइवर डॉट फाइंड एलिमेंट नाम की कंसेप्ट है, मैं आपको बताऊंगा, सो don't worry. जब अपना ड्राइवर डॉट फाइंड एलिमेंट के ऊपर आएंगे तब ये मेरा फर्स्ट पॉइंट बता। मैंने सेकंड पॉइंट क्या बताया, जब भी कभी आपको डेटा चाहिए, कॉलम का डेटा चाहिए, जैसे अभी यहाँ पे मैं ट्राई करके दिखाता हूँ एक्सेल, राइट, यहाँ पे मैंने कुछ भी डेटा लिखा प्रॉपरली ऐसा, मुझे इस सब का डेटा लिस्ट में लेना है। दो मिनट होल्ड करते, ठीक है, स्टार्ट करते। देखो जब भी कभी मुझे कॉलम का डेटा लेना है, पूरे टेबल का जो कॉलम है उसका डेटा लेना है, तब मैं लिस्ट यूज़ करूँगा। क्यों मैं यूज़ करूँगा उसके पीछे मैं अभी लॉजिक भी बताता क्या इसका फ़ायदा होता है। देखो अगर मैंने मान लो मैंने मेरा ये जो टेबल का डेटा है, ओके, ये टेबल का डेटा हम लोग क्या करते हैं, टेम्पररी दो चीज़ें में रखते हैं, एक इसको एरे में रखते हैं और एक इसको लिस्ट में रखते हैं। तो क्या फ़ायदा होता है, किसमें क्या रखने, लिस्ट में रखने से क्या फ़ायदा होता है, मैं आपको उसको बताता अभी, ठीक है। इसमें इसका एक पावरफुल फंक्शन है, इस लिस्ट का एक पावरफुल फंक्शन डॉट कंटेंट्स करके एक फंक्शन है, ये बहुत पावरफुल फंक्शन है। ये फंक्शन क्या बताता है कि आपको उस मतलब भाई उस लिस्ट में ये वाला नंबर है क्या, मतलब ये जो वैल्यू पास करो वो है कि नहीं, वो बताता आपको। देखो मैं इसको रन कर रहा हूँ। Now tell me, ऐसी कोई चीज़ है कि एरे में हम लोग कर सकते हैं क्या ऐसा कोई? एक सेकंड, कुछ क्या हो गया, एरर क्यों मारा, सॉरी।
मैंने नंबर्स ऐड किए, वन को रिमूव किया। अभी ना यहाँ पे देखो, ये कंटेंट्स क्या करता है, आपको रिटर्न करेगा ट्रू या फॉल्स। Now tell me, आप मुझे बताओ एरे में ऐसा कोई फ़ंक्शन है क्या जिसमें हम बता सकते हैं भाई इस एरे में मेरे इतना डेटा है कि नहीं, स्पेसिफिक डेटा है क्या, बता सकता है क्या लिस्ट में? एरे में, एरे में ऐसा कोई फ़ंक्शन नहीं, इसीलिए लिस्ट पावरफुल है। समझ में आया? लिस्ट पावरफुल क्यों है? यही इसका एक रीज़न है। अगर आपको कोई नंबर सर्च करना, अगर मेरे पास एरे होता तो मुझे क्या करना पड़ता पता है क्या? मुझे हर एक इंडेक्स में जाना पड़ता, वहाँ पे देखना पड़ता जो मुझे ढूंढना है, यहाँ पे भी देखना पड़ता है, यहाँ पे भी देखना पड़ता है, यहाँ पे भी देखना पड़ता है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, ये चीज़ें करनी पड़ती है अगर आप एरे यूज़ करते हो। लेकिन लिस्ट में क्या करोगे, बस ये लिस्ट, लिस्ट का नाम लिखा, मान लो इसका नाम एक्स है, डॉट कंटेंट्स, वो वैल्यू पास कर दो, चेक करेगा इसमें है क्या, है, काम बन गया आपका, नहीं है उससे भी काम बन जाएगा शायद अगर लगेगा। तो इसीलिए इसका ये पावरफुल फ़ंक्शन कंटेंट्स होता है। कंटेंट्स क्या करता है, वो चेक करता है कि that specific value is in the list और नॉट. ठीक है, तो इसके कोई मेथड्स, कोई फ़ंक्शंस थोड़े इंपॉर्टेंट वाले हम लोग लेते हैं। तो ये मैंने बताया। ओके, और एक चीज़ बताना था मैं, लिस्ट हुआ मैं बताता हूँ आपको, रिटर्न करता है ट्रू और फॉल्स में। ओके, और एक बाकी था अपना सेट वाला बाकी था ना, सेट का एक, एक सेकंड है, मुझे एक सेकंड दे दो, मैं जी सेट मैंने भूल ही गया बताना। सेट हम लोग कहाँ पे यूज़ करते हैं प्रोजेक्ट में, driver dot get window handles होता है ना, एक होता है कि जो अपने ओपन चाइल्ड विंडोज कितने हैं वो सब बताता है। उसका जो रिटर्न टाइप है ये है सेट ऑफ स्ट्रिंग, इसे बोलते हैं, ऐसे पढ़, पढ़ता है ऐसे इसको सेट ऑफ स्ट्रिंग बोलते हैं। ठीक है, और दूसरी जगह सेम लॉजिक से हम लोग लिख सकते हैं, मुझे अगर कॉलम का डेटा चाहिए I can use a set. बस now tell me, अभी इसमें भी मैं यूज, यूज कर सकता हूँ और इसमें भी यूज कर सकता हूँ, तो इसका इस, इन दोनों में डिफरेंस क्या होगा फिर? जैसे कि देखो, अगर आप ये वाला लिस्ट देखोगे, ये मेरा लिस्ट हो गई, बराबर है, लेकिन इसको मैं जैसे सेट में करता हूँ तो क्या, क्या चेंज क्या होगा, कोई मुझे बताएगा क्या क्या चेंज होगा? अगर मान लो ये मेरा लिस्ट है तो लिस्ट में इतने सारे एलिमेंट दिखे आपको, कितने टोटल चौदह एलिमेंट दिखे हैं, लेकिन मैं सेट यूज करता हूँ I am sure उसमें चौदह एलिमेंट नहीं रहेंगे। क्यों नहीं रहेंगे पता है क्या? कोई मुझे बताएगा उसके?
नहीं। देखो, मैंने सेट के बारे में एक पॉइंट पढ़ाया था। क्या था सेट में? यूनिक वैल्यू होती है हमेशा। यूनिक वैल्यू मतलब क्या है? डुप्लीकेट अलाउ नहीं करता, देखो। Set doesn't allow duplicate elements इसका मतलब क्या है? यहाँ पर डी एस कितनी बार है? एक, दो, तीन, चार, पाँच बार है। वो पाँच बार नहीं लेगा, सिर्फ़ एक ही बार लेगा। तो आपका हुआ कि नहीं डेटा कॉपी इजीली तो इसमें से क्या हो जाएगा? ये ये वाला इधर आ जाएगा। ये वाला आ जाएगा। ये वाला आ जाएगा। ये देखो, ये भी डुप्लीकेट है। एस डी एस भी डुप्लीकेट ये भी डुप्ली ये यहाँ तक आपका पूरा डेटा आ जाएगा फिर से। राइट मतलब मैं क्या बता रहा हूँ, समझ में आ रहा है आपको? आपका सब इतना ही डेटा बन जाता। क्यों? सेट क्या करता है, उसमें से सिर्फ़ यूनिक डेटा लेता है। यूनिक मतलब क्या आता है? जो डबल रिपीट हुआ है मल्टीपल टाइम रिपीट हुआ उसको सिर्फ़ एक ही बार काउंट लेता है उसको। ये इसकी खासियत है सेट की। हम लोग इसके बारे में भी देखने वाले जस्ट गिव मी सेकंड ये समझा आपको? हम लोगों ने कहाँ पर कहाँ पर यूज़ करेंगे हम लोग? अगर क्वेश्चन पूछेंगे, आप आपके प्रोजेक्ट में लिस्ट एंड सेट कहाँ यूज़ करते हो? तो आपको इसके दो आंसर इसके दो पॉइंट बताना है, इसके दो पॉइंट बताना है, वो खुश हो जाएगा। ठीक है? चलो, अभी हम लोग नेक्स्ट कहाँ पे थे एक्चुअली उसके फ़ंक्शंस के लिस्ट के जो फ़ंक्शंस हैं। लिस्ट का पहला फ़ंक्शन क्या था? मैं पहले उस लिस्ट का नाम लिख लेता तो बेटर रहेगा मेरे लिए काम करने के लिए। ओके पहला क्या था? एक्स डॉट ऐड था। यहाँ पे आप वैल्यू लिख सकते हो। बराबर? जैसा आपका डेटा टाइप होगा, जैसे उसकी वैल्यू होगी। जैसे for example x dot add मैं वन करता हूँ तो नंबर ऐड हुआ। बराबर? ऐसा हुआ। अगर मुझे इसको फिर मैं क्या करता हूँ? एक्स डॉट ऐड इसमें डबल कोट में लिखूँगा तो ये हमारा स्ट्रिंग हो जाएगा। एक्स डॉट ऐड अगर यहाँ पे मैं सिंगल कोट में लिखता तो उसको कैरेक्टर समझ में गया। तो आपका ये वैल्यू जो मैंने लिखा है ना, आपका उसका पैटर्न अलग हो जाएगा। ये किसके लिए होगा? जैसे मैंने बताया it will be for int it will be for string it will be for character इसके लिए होगा। बराबर? किसी डाउट है एक्स डॉट ऐड का? समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग। एक्स डॉट ऐड होने के बाद दूसरा जो नाम है एक्स डॉट रिमूव है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट, आपको यहाँ पे इंडेक्स देना पड़ता है, ना कि वैल्यू। एक थोड़ा सा इसका प्रॉब्लम है। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक्स डॉट रिमूव, यहाँ पे इंडेक्स देना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया था, अगर मेरे पास कोई लिस्ट है, इसमें मैं यहाँ पे रिमूव करा, तो ये वन क्या है, ये वन वैल्यू नहीं है, ये वन आपका इंडेक्स है, ठीक है, ये आपका इंडेक्स रिमूव करता है। ओके, उसके बाद ये मेरा फर्स्ट फंक्शन हुआ, this is my second point, X dot remove. तो ये दैट स्पेसिफिक रिमूव की, मतलब दैट लोकेशन की वो वैल्यू को रिमूव कर देता है। ओके, एक्स डॉट क्लियर, ये क्या करता है पता है क्या, it remove all the elements from the list at a time. हमें देखनी है, वन बाय वन रिमूव करने की जरूरत नहीं पड़ती। तीसरा है X dot clear, it removes all list element in one time at a time, और रिमूव की जगह क्लियर करता है ऑल लिस्ट एलिमेंट्स। ओके, चौथा पॉइंट क्या है देखो, एक्स डॉट, ओके अभी मुझे बताना है गेट बताना है, गेट इंपॉर्टेंट है। इसका भी एक प्रॉब्लम है, ये गेट का क्या करना पड़ता है पता है, प्रॉब्लम भी नहीं बोल सकते और अच्छा भी बोल सकते मतलब यहाँ पे आपको ना इंडेक्स पास करना पड़ता है। It fetch the value at specified, जो आपकी स्पेसिफाइड पोजीशन होगी उसमें की वैल्यू आपको दे देगा। जैसे कि अगर मान, मान लो मैंने आ, आ, कोई तो म्यूट करेगा please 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 please, okay ये क्या करेगा, जैसे मैंने बताया था एक्स डॉट गेट लिखा मैंने, ये आपका यहाँ पे मैं जीरो लिखा, इसका मतलब क्या होगा, देख मैं आपको इसको प्रूफ भी करके दिखाता, मुझे क्लियर निकालना पड़ेगा, ये रिमूव निकालना पड़ेगा।
मैं आपको इसको प्रिंट करके दिखाता। तो उस स्पेसिफाइड लोकेशन की जो भी वैल्यू है उसको प्रिंट करेगा। देखो यहाँ पे जीरो नाउ टेन में इसमें आउटपुट में क्या प्रिंट करेगा, यहाँ पे क्या प्रिंट करेगा, ये क्या प्रिंट करेगा, देखो यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, जीरो जीरो लोकेशन में कौन सी वैल्यू है, ABC, exactly ABC print करेगा। देखो एबीसी प्रिंट किया। और जैसे कि मैं बताया इस लिस्ट में सी है क्या, हाँ है भाई, ये ट्रू रिटर्न करेगा, ये ट्रू। अगर यहाँ पे मैं कुछ सी वन लिखता तो बताओ मुझे इसमें सी वन है क्या, नहीं तो उस केस में वो फॉल्स रिटर्न करता, बराबर है। अभी मैंने आपको ये भी बताया, ये भी बताया, और एक चीज़ मुझे बताना आपको, एक्स डॉट क्लियर, मैंने एक्स डॉट क्लियर का मुझे आपको रन करके नहीं दिखाया, राइट। इसको हम लोग देखते हैं। साइज कितनी निकल आपको तीन दिख रही है। अभी जैसे ये कॉल होता है तो आपका पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा। कितना हुआ जीरो, सारे एलिमेंट निकल गए कि नहीं, यही एक्स डॉट क्लियर करता है, राइट। फिफ्थ वाला क्या था आपने, हम लोगों को एक, एक सेकंड, ठीक है, X dot add all, okay आप एट ए टाइम बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हो। लिस्ट में एक लिस्ट ऐड भी कर सकते हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट है। मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। अगर मान लो, एक सेकंड ना, गिव मी सेकंड, उसको मैं कैसे कर सकता हूँ देखो, आ, इसको मैं वाई लिखता हूँ, मान लो मेरा वाई है,
उठ.
वाई डॉट ऐड,
चल मी चाललो खाली.
देखो मतलब एक लिस्ट है, आपको समझ में दो लिस्ट है मेरे पास, एक एक्स नाम की लिस्ट है, एक वाई नाम की लिस्ट है। मैं एक्स पूरे एक एलिमेंट में एक्स डॉट ऐड ऑल लिखता और इसमें वाई भेज दिया, इसका मतलब क्या होगा रे, एक्स वन दिखाता मैं अभी, अभी आपको, आपको मैं इसको ट्राई करता हूँ। मैं यहाँ पे ना टेम्पर एक्स डॉट साइज दिखाता, ये कभी यूज़ नहीं होता, लेकिन कभी कुछ पूछा अगर मुझे दो लिस्ट को मर्ज करना है तो आप कहे दो लिस्ट को कैसे मर्ज कर सकते हो, तो आप यहाँ पे ऐड ऑल लिखना है आपको।
ओके देखो साइज़ तीन हुआ। ये वाई अलग है, याद रखो। यहाँ पे मैं वाई लिखता। वाई की भी लिस्ट तीन ही है। बराबर? अभी ऐड ऑल करता। कितने बार अभी? किसमें मैंने ऐड किया है? एक्स में ऐड किया मैंने। तो देखो अभी एक्स के सारे एलिमेंट अगर देखोगे ना तो ये तीन तक तो मैंने किया था ए बी सी मैंने फिर से ऐड किया ऐड ऑल इजी है। आप इससे एक लिस्ट में दूसरी लिस्ट को मर्ज भी कर सकते हो। Now tell me ये आप कर सकते थे क्या एरे में? आप एरे में ये कभी नहीं कर सकते थे। फिफ्थ हुआ x dot add all and यहाँ पे मैं लिखता लिस्ट नेम लिखता बेटर रहेगा। अनदर लिस्ट नेम लिखता। अनदर लिस्ट नेम मतलब ये क्यों होता है? Merge the merge both list ठीक है? ओके अभी एक्स डॉट और कुछ है क्या मुझे देखना? कंटेंट्स ऑल ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट अभी जैसे कि मैं बताता अभी, एक एग्जांपल देता मैं। एक्स डॉट कंटेंट्स ऑल यहाँ पे वाई लिखता। कोई मुझे पता है इसका आउटपुट क्या आएगा? इसका आउटपुट फॉल्स आएगा। क्यों आएगा वो भी मैं बताता। अगर मान लो मेरे पास एक लिस्ट है, पहले मैं इसका आउटपुट ट्रू करके दिखाता आपको। तो यहाँ पे ये क्या करे पता है? दो लिस्ट है आपको, दो लिस्ट कंपेयर करना है। मैं क्या बोल रहा हूँ समझ रहा है? मुझे दो लिस्ट कंपेयर करना है। जैसे एक लिस्ट है जिसमें तीन एलिमेंट्स है ए बी सी दूसरी वाई लिस्ट है उसमें भी तीन एलिमेंट्स है। तो भी चेक करना है भाई एक्स के सारे एलिमेंट वाई में है क्या? ट्रू रिटर्न किया। एक्स कंटेंट्स ऑल ऑल मतलब सारा वाई मतलब एक्स में सारे वाई के एलिमेंट है क्या? अभी मैं क्या करता हूँ वहाँ पे वाई डॉट ऐड डी करता now tell me answer क्या आएगा? फॉल्स आएगा। क्यों आएगा? देखो एक्स में वाई के सारे एलिमेंट है क्या? नहीं है, एक नहीं है भाई, ये नहीं है, तो ये फेल करेगा, बराबर। अभी मैं इसको उल्टा करता, now tell me अगर मैं इसका उल्टा किया तो क्या आ जाएगा? ट्रू आएगा फॉल्स आएगा? ट्रू, राइट? क्योंकि वाई में सारे एक्स के एलिमेंट है क्या? हाँ है भाई। चलो फिर इसको ट्रू करेगा ये। ये इसकी खासियत है, कंटेंट्स ऑल। मैं इसको ना यहाँ पे लिख देता, ये आपका सिक्स वाला फंक्शन हुआ।
ओके, ये क्या करता है? Checks y contains all the elements of x or not. तो इसमें सुपर सेट कौन हुआ? Y हुआ। याद रखो सुपर सेट क्या हुआ? Y हुआ और x child हुआ। अगर ये आता है तो काम बन जाएगा, नहीं तो नहीं। इस केस में आंसर आएगा y में x है, इस केस में आंसर आएगा ट्रू आएगा। ओके, इस केस में आपका आंसर आना चाहिए फॉल्स आना चाहिए, x में y। बोलिए ना।
सर आप इसकी जगह
हाँ x एग्जैक्ट सुपर आ जाएगा। तो देखो ना, x में सारे y है क्या? X में सारे y है क्या? नहीं है ना, d नहीं है, इसीलिए फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, तो I think मैंने लिस्ट के बारे में जितना बताना था उतना हो गया मेरा, I think so. Okay, list के एक दो चीज़ें ऐड और चीज़ें बताना है मुझे। ये लिस्ट को इटरेट कर सकता है, इंटरव्यू में शायद पूछ सकते हैं, मतलब पूछेंगे ना आपको, उसके ऊपर प्रॉब्लम लिखना पड़ता है। हाउ, मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिखता how will you iterate a list. इसकी एक अच्छी बात क्या पता है, आप इसको फॉर लूप की फॉर लूप यूज़ कर के भी इटरेट कर सकते हो। अच्छी बात ये है। तो जैसे कि मान लो मेरे पास एक एक्स एलिमेंट है, इसमें ऐड किया मैंने, यहाँ पे मैं फॉर लिखूंगा और ये इंडेक्स की तरह चलता है ना, जैसे मैंने बताया था। हर उसके हर एक एलिमेंट को अगर फेच करना है तो आपको इंडेक्स यूज़ करना पड़ता है। इसका इंडेक्स भी जीरो से स्टार्ट होता है। जैसे हम लोग एरे में लेंथ यूज़ करते हैं, यहाँ पे साइज यूज़ करना पड़ता है। और यहाँ पे मैं आई प्लस प्लस करूँगा और यहाँ पे मुझे वो लिख माइनस करना पड़ेगा, I less than S Y S O. जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे मैं लिखूँगा एक्स डॉट गेट लिखूँगा और यहाँ पे आई लिखूँगा। इससे क्या होगा, हर एक एलिमेंट आपको प्रिंट कर देगा। देखो मैंने प्रिंट किया हर एक एलिमेंट, तो पहला एलिमेंट क्या होगा, ए एलिमेंट होगा, फिर बी होगा, फिर सी होगा।
देखो आई की वैल्यू अभी इनिशियली ज़ीरो है तो ज़ीरो एलिमेंट में ए है, इसीलिए ए प्रिंट किया, फिर बी किया, फिर सी किया, अपने नॉर्मल की तरह। ठीक है, इसको और क्या कर सकते हैं? एक्स डॉट रिमूव आप स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट भी रिमूव कर सकते हो, जैसे कि इसमें मैं बी रिमूव किया। आप स्पेसिफिक वैल्यू भी रिमूव कर सकते हो, ये वाला। यहाँ पे मैं लिखता और एक फ़ंक्शन लिखता रिमूव और आप यहाँ पे लिख सकते हो एक्स डॉट रिमूव रिमूव आप यहाँ वैल्यू भी पास कर सकते हो, ये भी आप कर सकते हो। तो इससे क्या होगा देखो तो ये बी का ये निकल जाएगा। तो now tell me ए का इंडेक्स क्या रहेगा? देखो मुझे, देखो मैंने क्या किया एक्स में ए बी सी ऐड किया है, मैंने फिर बी एलिमेंट नहीं मूव किया तो मेरा एक्स का एक, इसका इंडेक्स क्या रहेगा? ज़ीरो रहेगा, और इसका इंडेक्स क्या रहेगा अभी? लेटेस्ट के अनुसार वन रहेगा, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे मैं बी रिमूव करता हूँ खुद ब खुद वो सारी चीज़ें चेंज कर देता है। सी आया, अब यहाँ पे साइज़ देखो सी तीन हुआ, अब इसको मैं बी को रिमूव कर रहा हूँ तो दो हुआ राइट तो दो हुआ, उसमें अगर देखा जाए मैं इसको यहाँ पे देखो ए में सी ऐसा भी कर सकता हूँ, जैसे मैंने बताया, आप उस स्पेसिफाइड वैल्यू भी रिमूव कर सकते हो या ये तो ये आप how will iterate a for loop बताए सॉरी लिस्ट बताए तो आपको इतना बताना आपको इस वे से। ठीक है, चलो फिर अभी हम लोग सेकंड टॉपिक लेने वाला, जैसे मैंने बताया था आपको, अभी हमें लेना है सेट लेना है। सेट इजी है क्योंकि अगर लिस्ट समझ आएगा तो सेट ऑटोमेटिक समझ आएगा। सेट में दो तीन चीज़ें डिफरेंस होता है बस। तो लिस्ट की जगह बस मैं यहाँ पे सेट लिखता, देखो सेट का भी इंपोर्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे हैश सेट लिखना पड़ेगा। तो हैश सेट का भी ऐड करो। देखो मैंने कुछ नहीं चेंज किया, बाकी सारी चीज़ें चेंज हुई बस, ये चीज़ सेम पैटर्न उसके लिए भी। तो आपको मुझे दो चीज़ें बताना और एक बात, मैं सिर्फ इसको ना इसको रिमूव कर देता हूँ। मुझे ना लिस्ट और सेट में आपको एक दो दो डिफरेंस बताना है। वहाँ लिखता, यहाँ पे लिस्ट लिखता और यहाँ पे एरे लिस्ट लिखता, क्योंकि एक पॉइंट आया था अपना, एरे लिस्ट क्या था, अनऑर्डर पेयर था और लिस्ट ऑर्डर पेयर है, उसका मुझे थोड़ा बताना था आपको। Sorry array list order pair होता है। देखो अभी इसको मैंने, मैं यहाँ पे ब्रेक पॉइंट मारता हूँ।
देखो। अगर आप एक्स में देखोगे तो उसमें उसने क्या ऐड हो रहा है? ए बी सी ऐड हुआ। ओके आपको सीक्वेंस ही दिख रहा है ना। होल्ड ऑन होल्ड ऑन होल्ड मैं पहले सी को लिखता, फिर बी को लिखता, फिर ए को लिखता। और वही लॉजिक मैं यहाँ पे भी लगाता। पहले सी ऐड करता, फिर बी करता, फिर ए ऐड करता। पहले क्या ऐड हुआ? सी ऐड हुआ। देखो यहाँ पे यहाँ पे देखो, ये इंपॉर्टेंट है। फिर देखो, यहाँ पे अरेंज हुआ कर कोई चेंजिंग हुआ क्या? उसने खुद ब खुद कुछ चीज़ें चेंजेस चेंजेस कर दिए। क्योंकि देखो, हम लोगों ने ज़ीरो लोग सेकंड ये डाला था, लेकिन उसने खुद में खुद ऐड कर लिया। और ये भी प्रॉब्लम हुआ। अभी एरे में एरे लिस्ट में ऐसा नहीं होता। देखो, अगर मैं एरे के बारे में देखूँ, कहाँ गया? एक्स हुआ, मेरा वाई नाम का था राइट वाई जैसे मैंने इंसर्ट किया उसी वे से वो गया, बराबर? ए सी बी ए ये बहुत इंपॉर्टेंट जैसे मैंने बताया आपको, ये प्रूफ हुआ कि नहीं फिर? जो हम लोगों ने पॉइंट लिखा था एरे के बारे में लिस्ट और एरे के बारे में हाँ सॉरी सेट के बारे में। लिस्ट क्या होता है? ऑर्डर पेयर होता है मतलब क्या आप जिस सीक्वेंस में डेटा इंसर्ट करोगे, उसी सीक्वेंस में दिखेगा। इसमें ऐसा नहीं होता। ऑल सेट है? किसी डाउट है अभी? ओके अभी हम लोग क्या करते हैं? और एक पॉइंट मैंने जो आपको बताना है, देखो सेट क्या करता है? कहाँ गया? It allow set doesn't allow duplicate element मुझे आप, आप मैं अभी आपको ये वाला प्रूफ दिखाता इसको स्टॉप करता। अब I will try to insert two B मैं दो बी इसमें ऐड करना ट्राई करता हूँ। और सेम लॉजिक जैसे मैं दो बार बी ऐड कर रहा हूँ वैसे मैं यहाँ पे भी दो बार बी ऐड करूँगा लिस्ट में। तो मैं I will show you क्या डिफरेंस होता है तो आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा। आ, कोई तो म्यूट करेगा प्लीज़ यार प्लीज़ म्यूट करना यार। देखो। हाँ मेरा एक्स एलिमेंट है ना मैं इसको क्लिक कर दिया। यहाँ पे सी देखो यहाँ पे ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर मैंने बी ऐड किया। Now tell me B add होगा या नहीं होगा? वो इंसर्ट करने से पहले चेक करे ऑलरेडी भाई बी है क्या सेट में? हाँ है तो नहीं करेगा देखो। यह क्या उसने बी ऐड नहीं किया। इसीलिए मैंने बोला था ना आपको सिर्फ़ यूनिक एलिमेंट ही ले लेता है। Allow does not allow duplicate इसका मतलब वही है। देखो उसको दो बार भी मिला उसने एक ही बार लिया। समझ में आया सबको सेट के बारे में? अभी हम लोग लिस्ट के बारे में आपको देखा मैं आपको लिस्ट के बारे में भी दिखा था। कहाँ गया लिस्ट वाई आएगा दो बार बी। देखो इसमें दो बार भी आया क्यों? List can allow duplicates but set not ये आपका रीजन था। List allow duplicate set doesn't allow ठीक है? किससे डाउट है इस केस में?
ओके अभी मुझे सेट को रिफ्रेश क्या कर दे इटरेट करना है। How will you iterate set next question आएगा फिर अपना। सेट का पहले लिखते हैं हम लोग। तो सेट के जो फ़ंक्शंस है, याद रखो, जो लिस्ट के फ़ंक्शंस है, वो सारे सेट के लिए अप्लाई हो सकते हैं। देखते हैं हम लोग। एक्स डॉट ऐड करते थे हम लोग। हम लोग एक्स डॉट रिमूव भी करते थे। देखो रिमूव भी कर सकते थे। सेम लॉजिक है, कुछ चेंज नहीं है कि दोनों सेम ही है, बस उतना एक ही डिफरेंस दिया। एक्स डॉट क्लियर भी कर सकते हैं, जो मैंने आपको दिया था, पूरा का पूरा क्लियर होता है। एक्स डॉट ऐड ऑल भी करते, मैंने आपको दिया था, एक लिस्ट में दूसरी लिस्ट हम लोग मर्ज करते थे, याद है? ये भी किया था। एक्स डॉट देखो और क्या हो सकता है। इटरेटर वगैरह मैं आपको थोड़ा देता पत, थोड़े में रिमूव ऑल भी कर सकते हैं, बराबर, पूरा का पूरा रिमूव ऑल कर सकते हो। एक्स डॉट रिमूव भी कर सकते हो, स्पेसिफिक एलिमेंट को भी रिमूव कर सकते हो। याद है जो हम लोगों ने लिस्ट के लिए पढ़ा था वो सारे के सारे हम लोग सेट के लिए कर रहे हैं। दोनों दोनों सेम ही कंसेप्ट है, बस एक ही डिफरेंस मेन क्या है, मतलब दो डिफरेंस मेन है अगर देखा जाए प्रैक्टिकली तो सेट में डुप्लीकेट अलाउ नहीं होता और ये अनऑर्डर पेयर है, बस ये मोस्टली दो इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद हमें देखना how will you iterate set, link list, array list, set कहाँ पे है, सेट इंटरफेस देखो। हमें अगर इसको यूज़ करना है, याद देखो अगर सेट का एक प्रॉब्लम क्या पता है, अगर आपको इसको इटरेट करना है ना, आपको ये यूज़ करना पड़ता है, आपको इटरेटर यूज़ करना पड़ता है, इसका एक थोड़ा सा इशू है, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, इसके सारे फंक्शन लिख लेते हैं। ये अपना लास्ट टॉपिक होगा क्योंकि कल हम उसके ऊपर प्रोग्राम देंगे, दस बज चुके हैं। तो जैसे मैंने बताया जो मेरे लिस्ट के फंक्शंस हो गए वही मेरे सेट के भी फंक्शंस हो गए। और जहाँ पे मुझे बस सेट लिखना है, बाकी कुछ नहीं करना। ओके, और इसमें ये पॉसिबल नहीं होता क्योंकि अगर आप देखोगे ना सेट में एक्स डॉट गेट नहीं, वाई यहाँ पे जैसे मैं बता रहा हूँ एक्स डॉट गेट नहीं मिलेगा आपको। ये क्लास है, याद रखो कि क्लास है, गेट अलग होता है, ये नहीं पॉसिबल। यहाँ पे लिखता था not possible in set, यही इसका थोड़ा सा इश्यू है। अगर आपको इटरेट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे मैंने बताया आपको इस वे से आपको इटरेट करना पड़ेगा।
ठीक है, मुझे इटरेटर का भी मुझे यूटिल ऐड करना पड़ेगा। इसका नाम क्या सेट, इसका नाम एक्स था तो यहाँ पे एक्स लिखना पड़ेगा। ठीक है, ओके, इसका ऑब्जेक्ट देखो, इसका ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है, इसका स्ट्रिंग है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका भी ऑब्जेक्ट ही लेना पड़ेगा, चलो जस्ट ख़त्म करना पड़ेगा। ठीक है, मैंने बता दिया आपको ये वाला चीज़। चलो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आप बता सकते हैं लिस्ट और सेट में, अगर आपको सेट को इटरेट करना है तो आपको इटरेटर यूज़ करना पड़ता है। आया क्या, यहाँ पे ए लिखा उसने, फिर बी लिखा, फिर सी लिखा, हो गया आपका काम। ये वाइल लूप है। ठीक है, control A control I, arrange कर लेते खुद को खुद। तो क्वेश्चन पूछेंगे, how will you iterate set. ठीक है, आज के लिए बस इतना ही करते हैं, बाकी का कल देखते हैं हम लोग कैसे करना है इसको। One second, let me stop the.